आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करेंगे Yes Bank स्टॉक और साथ में ही पीएनबी स्टॉक के बारे में। तो एपिसोड को आगे बढ़ाएं, इससे पहले I hope कि आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है, साथ में ही चाहें तो प्रीमियम टेलीग्राम चैनल को भी जरूर ज्वाइन करें, जहां सभी अपडेट्स आप तक बिल्कुल फ्री में मिलते हैं। और मार्केट साइंटिस्ट के चैनल को चाहें तो विजिट करें और डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से अगर आप अकाउंट ओपन करते हैं उसके जो भी रेवेन्यूज़ बनते हैं वो गरीब लोगों तक मदद कर दिया जाएगा, खाना खाने कपड़े वगैरह जो भी होता है। और उसके साथ ही अगर ये कंटेंट पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और आगे देखेंगे तो इस समय हमने Yes Bank के अंदर क्या कहा था, 15 टू 17 का जो जोन है वो एक मेजर सपोर्ट जोन है, मेजर डिमांड जोन है और इस समय इस स्टॉक को यहाँ थोड़ा बहुत कंसोलिडेट करने देंगे। इसके कंसोलिडेशन के बाद 19 के लेवल को ब्रेकआउट करता है तो सभी जो सप्लाई है उसको ब्रेकआउट करेगा और अगेन 24 से 35 तक के इजीली लेवल दिखेंगे। तो इस समय थोड़ा रुकना चाहिए, मुझे नहीं लगता कि इस समय आपको fresh buying short term trading के पर्पज से करना चाहिए। अगर लॉन्ग टर्म है तो बिल्कुल कोई भी दिक्कत नहीं है। ये वही पीएनबी स्टॉक है जिसको हमने 64 के आसपास पे कॉशन करा, कॉशन ही नहीं करा, हमने पर्सनली अपने जो मेरे स्टॉक थे उसको भी हमने एग्जिट लिया और इस समय ये स्टॉक 49 पे ट्रेड हो रहा है। तो बाइंग सभी को पता होता है, लेकिन एग्जिट कब करना है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में भी कुछ ना कुछ आपके पास स्ट्रेटजी होनी चाहिए। यहाँ देखेंगे पीएनबी 800 करोड़ बॉन्ड के थ्रू फंड रेज कर रही है, लेकिन 22 लाख के जो लूट है वो पंजाब के अंदर हो, होते हुए दिखा है अमृतसर में। और पीएनबी आप सोचेंगे इतना बड़ा बैंक होने के बाद भी ये 49.50 पे क्यों ट्रेड हो रहा है, इसका ये सबसे बड़ा उदाहरण है। नहीं तो आज एसबीआई के साथ ये भी 300 के ऊपर ट्रेड हो रहा होता। और मुझे याद है आज से पिछले 3-4 साल पहले ये स्टॉक 100 के प्राइस पे ट्रेड हो रहा था, उसके बाद अब तक तो 100 के लेवल को नहीं टच करा। यहाँ जो हमने आपको कहा था, क्योंकि ये टॉप पे जब ब्रेकडाउन हुआ उसके बाद डाउन ट्रेंड आया, उसके बाद जो ऊपर जाकर के टाइमिंग मिला था 60 के आसपास, हमने कहा एग्जिट लें और यहाँ देखेंगे अगेन कंसोलिडेशन है। 5000 से ज़्यादा मार्केट में स्टॉक है। मैं पीएनबी के लिए वेट करूंगा, 38-40 के प्राइस पे मिले तो ठीक है, नहीं तो बिल्कुल इग्नोर करें। और मोमेंटम इस समय जो गिर रहा है वो चेंज कब होगा, जब तक ये 60 के ऊपर के ब्रेकआउट नहीं करे। इस समय बिल्कुल लॉन्ग करने से बचना चाहिए।